एक ऐसा पेड़ जो कि हमारे जीवन की कई समस्याओं को, कई बीमारियों को दूर करता है। इसकी पत्तियों की बात करूँ तो मुंह के छाले और साथ ही साथ इसकी पत्तियों के चूर्ण से मंजन करने से दांतों में सफ़ेदी आती है, दांत मजबूत होते हैं इसकी टहनियों से दातून करने से। ये विशाल कांटेदार वृक्ष जो आप देख रहे हैं, जिसकी कुछ टहनियों को मैं तोड़ रही हूँ, बहुत ऊंचाई पर लगा हुआ है, इसलिए मुझे तोड़ने में थोड़ी परेशानी आ रही है। इसमें मेरे हस्बैंड मेरी सहायता कर रहे हैं, कुछ टहनियों को वो नीचे करते जा रहे हैं, कुछ टहनियों को तोड़कर मैं अपनी गाड़ी में रख रही हूँ ताकि अपने परिवार के लिए घर जाकर इसकी इन्फॉर्मेशन इस दे सकूँ, इसके वीडियोस बना सकूँ। इसकी कुछ पत्तियों को, कुछ पीले रंग के फूलों को मैंने तोड़ लिया है। इसमें लगती हैं हरी हरी फलियाँ और इन फलियों को सुखाकर हम पाउडर बनाते हैं। तो ये तो खैर एक दो पौधे ऐसे ही हैं जिन्हें मैं आपके लिए अगला वीडियो बनाऊंगी, इसलिए मैंने तोड़ लिया। परंतु इस विशाल कांटेदार वृक्ष को आप लोग ध्यान से देखिए दोस्तों। ये जो विशाल कांटेदार वृक्ष है जिसमें पीले रंग के फूल गुच्छों में लगे हुए हैं, ये है वृक्ष। मैं तो नाम बताऊंगी, आप लोग जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि वो जो वृक्ष है वो कौन सा वृक्ष है। और वो जो वृक्ष है ना दोस्तों, वो वृक्ष है कीकर का, बबूल का। बबूल का वृक्ष है दोस्तों, इतना ज़्यादा ताकतवर होता है। यहाँ पर कुछ अरंडी के पत्ते भी तोड़ लिए हैं मैंने। आज मैं आपको ये पीले फूल दिखाने वाली हूँ, ध्यान से देखिए। ये बबूल का पेड़ है, कीकर का पेड़ है, जिसमें पीले रंग के फूल गुच्छों में लगे रहते हैं। जितने पीले फूल हैं ना, अभी आप देखिएगा पंद्रह दिन महीना भर के अंदर इसमें हरी हरी फलियां लगने लगेंगी। और इन फलियों को हम लोग कहते हैं बबूल की फलियां या कीकर की फलियां। इसकी टहनियों से दातून करने से दांत मजबूत होते हैं। कितने पीले सुंदर पुष्प गुच्छों में लगे हुए हैं। एक ऐसा औषधि गुणों से भरपूर वृक्ष है दोस्तों, जिसका आयुर्वेद में बहुत महत्व है। कई आयुर्वेदिक दवाइयों को बनाने में हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। ये पीले पीले गुच्छों में फूल लगे हैं, ये अभी इस तरह से फलियों में बदल जाएंगे। शुरू में इसकी फलियां हरी होती हैं। तो बबूल के वृक्ष की जानकारी आज आपके लिए लेकर आई हूँ। बबूल के पेड़ जो देखा उसमें उसकी छाल में से ना बहुत सारा गोंद लगा हुआ था दोस्तों। मैं गोंद को नहीं निकाल पाई हूँ, परंतु बाज़ार में बबूल का गोंद आसानी से मिल जाएगा। बबूल का गोंद जिसे कीकर की गोंद भी कहते हैं, खासकर ठंड के मौसम में बबूल की गोंद के लड्डू बनाए जाते हैं जो हमारी हड्डियों को मजबूत करते हैं, हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है कीकर का गोंद। हमारे यहाँ डिलीवरी के बाद भी गोंद के लड्डू माताओं को खिलाए जाते हैं और साथ ही साथ बबूल की फलियों का तेल भी बनाया जाता है। इस तेल से मालिश करने से पुराने से पुराना आपका हड्डियों का दर्द, मांसपेशियों की अकड़न जकड़न की समस्या बिल्कुल समाप्त होगी। एक ऐसा तेल बनेगा।
सरसों का तेल इस्तेमाल करें, तिल्ली का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप लाल तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं इसे बनाने के लिए। मैंने आज लाल तेल का इस्तेमाल किया है। ये जो लाल तेल है आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर में बहुत आसानी से मिल जाएगा। एक कटोरी लाल तेल में एक चम्मच मेथी के बीज और कुछ बबूल की फलियों को तोड़कर डाल दिया है। चाहे तो धूप में रखें या डायरेक्ट गैस पर पका लीजिए। एक लोहे की कढ़ाई ली है, इसमें मैंने इस तेल को डाल दिया है। अब चलते हैं गैस की ओर। खूब अच्छी तरह से इसे पकाइए दस मिनट तक, जब तक बबूल का सारा अर्क इसमें ना आ जाए। बहुत ताकतवर तेल बनेगा। पैरों में कहीं मोच आ गई है, चोट हो गई है, पैरों में कहीं लचक आ गई है, घुटनों में सूजन है, तब भी इस तेल से मालिश करें, घुटनों की चिकनाहट वापस आ जाएगी। कमर में दर्द होता है, गर्दन में दर्द है, टूटी हुई हड्डी को जोड़ने के लिए भी इस तेल से मालिश करने से बहुत आराम मिलेगा, राहत मिलेगी। गैस चालू कर दिया है, बिल्कुल स्लो फ्लेम पर इस बबूल की फली के तेल को पका रही हूँ। आज मैंने लाल तेल का इस्तेमाल किया है दोस्तों, बहुत अच्छा होता है ये तेल, तो इसलिए मैंने सरसों तेल में थोड़ा लाल तेल भी मिलाया है। उम्र के साथ ही साथ कुछ ना कुछ तकलीफ़ लगी रहती है, कभी जोड़ों में दर्द होता है या फिर कभी हमारे शरीर के किसी हिस्से की नस दब जाती है, नसों में कमज़ोरी है या फिर लकवा जैसी बीमारी में जब हमारी मांसपेशियां ठीक से काम नहीं करती हैं, हमारी नसें ठीक से सिकुड़ जाती हैं, खुल नहीं पाती हैं, तब भी इस तेल से मालिश करने से आपको बहुत आराम मिलेगा। तो तेल पकना शुरू हो गया, जब ठंडा हो गया है छान लीजिए, किसी कांच के जार में स्टोर कर लीजिए। दिन में एक बार इस तेल से मालिश करें। अगर रिज़ल्ट अच्छा चाहते हैं तो सुबह की धूप में बैठकर इस बबूल के फली के तेल, मेथी के तेल से मसाज करें, ताकि ये तेल आपकी मांसपेशियों के द्वारा आपकी हड्डियों तक जा सके और आपको हड्डियों के दर्द, जोड़ों के दर्द से राहत दिला सके। बच्चों को भी कहीं चोट लग गई है, खेलते खेलते गिर गए हैं, वहाँ पर भी आप इस सूजन को दूर करने के लिए, मोच को पैरों की ठीक करने के लिए इस तेल से मालिश कर सकते हैं। बहुत ताकतवर, बहुत पावरफुल ऑयल है। बबूल की फलियों का आयुर्वेद में भी जिक्र किया गया है, ऋषि मुनि भी इसके बारे में जिक्र किया करते थे। तो ये बहुत ज़्यादा कांटेदार वृक्ष जो है हमारे जीवन की बहुत सी परेशानियों को दूर करता, औषधि है।
हमारे पूरे देश में जगह जगह ये पाया जाता है। इसकी पत्तियों को पीसकर इसका लेप लगा लीजिए छाले पर, या इसकी पत्तियों को जहाँ पर दांत में कीड़ा है, दांत में दर्द है, इसके पेस्ट को लगाकर थोड़ी देर दांतों के बीच दबा लीजिए, दांत का दर्द ठीक हो जाएगा। दांतों में पीलापन है, दांतों को सफ़ेद करना चाहते हैं या मुंह के रोग को दूर करना चाहते हैं, दांतों की मजबूती के लिए आप चाहें तो इसकी लकड़ियों से, इसकी टहनियों से दातून करें। आपने नीम की दातून सुनी होगी पर बबूल की दातून नहीं सुनी होगी। बबूल की फलियों को पानी में उबालकर काढ़ा बना लें। मैंने बबूल की फलियों को यहाँ पर पानी में दो घंटे पहले भिगा कर रखा था ताकि अच्छी तरह से उबल जाए, थोड़ी नरम हो जाए। सूखी फलियाँ हैं क्योंकि इसकी ताज़ी ताज़ी हरी फलियाँ केवल शीत ऋतु में ही मिलती हैं। अब आएंगी इसकी फलियाँ, मैं वीडियो भी शेयर करूँगी हरी फलियों का, आप देखिएगा बहुत अच्छी हरी हरी फलियाँ आती हैं। अब मैंने यहाँ पर कुछ सूखी फलियों का जो पाउडर बनाया है उस पाउडर को आधा चम्मच गर्म पानी में डालकर ले लीजिए। आप देखेंगे शरीर हष्ट पुष्ट होगा, आपके घुटने जो कि ठीक तरह से मुड़ते नहीं हैं उनकी चिकनाहट वापस आएगी। चलने फिरने में जो तकलीफ़ होती है, हड्डियों से जो कट कट की आवाज़ आती है, वो सारी परेशानियां दूर होंगी। मांसपेशियों की अकड़न जकड़न से आपको राहत मिलेगा और साथ ही साथ गठिया अर्थराइटिस के लिए बबूल की फली का चूर्ण एक रामबाण नुस्खा है। आप चाहें तो गर्म पानी की जगह कभी गर्म दूध के साथ ले सकते हैं, कभी चाहें तो कुछ आधा चम्मच शहद में आधा चम्मच बबूल की फली का पाउडर मिलाकर भी ले सकते हैं, बहुत आराम मिलेगा। तो औषधि गुणों से भरपूर कीकर की गोंद, कीकर के पेड़ के बारे में, उसके पूरे पंचांग के बारे में जानकारी कैसी लगी? पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर।